हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है एक और नई वीडियो में। ये है आपका HTML का पार्ट 9। इसमें हम देखने वाले हैं आपका व्हाट्स न्यू इन HTML5। जैसे कि प्रीवियस वाली क्लास में हमने HTML5 के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था, आज इसके अंदर डिटेल में देखेंगे क्या क्या इसके अंदर नए अपडेट्स आए थे और कौन कौन से आपके एलिमेंट एंड एट्रीब्यूट्स आए थे इसके अंदर, ठीक है। तो सारा कुछ कवर करेंगे एंड डिटेल में। एंड गाइस, जैसे कि आप सबको पता है कि ये HTML full tutorial की सीरीज चल रही है। अगर आपने अभी तक नहीं देखी है ना तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। अराउंड हम इसमें मिनिमम 50 वीडियोस बनाएंगे with live example and videos ज्यादा भी हो सकती है, बट मेरा टारगेट क्या है कि मिनिमम 50 वीडियोस देने का। एंड इसके आगे जो भी वीडियोस होंगी वो बोनस होगा आपके लिए। एंड इसी के साथ में जब हम HTML and CSS का दोनों प्लेलिस्ट को कंप्लीट कर लेंगे ना, तब मैं आपको क्या दूंगा, 10 रियल वर्ल्ड के प्रोजेक्ट्स होंगे जो HTML CSS के ही बेस पे होंगे बस, ठीक है। तो ये सारा कुछ कवर करेंगे इस पूरे के पूरे कोर्स के अंदर। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले हम HTML5 के अंदर क्या क्या नई नई चीजें आई थी। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिख भी रहा होगा व्हाट्स न्यू इन HTML5। तो यहाँ पे मैंने जो डॉट लिखा है, it means कि जो पहला पॉइंट है वो आपका होना चाहिए इसके अंदर कि HTML5 new structure, ठीक है। अब आपको पता है कि जब भी हम HTML use करते हैं ना, वो किसके लिए करते हैं, लाइक वो वेब लेआउट बनाने के लिए करते हैं। तो वेब लेआउट कैसे बनता है, वो HTML के साथ में बनता है। और जब हम वो लेआउट बना लेते हैं तो then उसके बाद हम उसको कैसे शोकेस कर सकते हैं, लाइक डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स में, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, CSS करते हैं। एंड then उसके बाद में हम रियल टाइम पे किसी भी चीज को मैनिपुलेट करना चाहते हैं ना, तो उसके लिए हम जावास्क्रिप्ट यूज करते हैं। तो वही चीज आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। तो लाइक जब भी हम HTML5 या HTML use करेंगे ना, तो इसके अंदर क्या होता है तो वो देख लेते हैं पहले। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक छोटा सा यहाँ पे पैराग्राफ लिख रखा है। तो इस पैराग्राफ के अंदर मैं पूरा पैराग्राफ आपको नहीं पढ़ के दिखाऊंगा। जो इसका मेन पॉइंट है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा कि web pages have a structure. तो लाइक मैं आपको बता रहा हूं ना, जो आपका HTML बनता है ना, वो लेआउट बनाने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका HTML का, क्योंकि किसी भी वेब लेआउट का ना सबसे मेन जो आपका कॉन्सेप्ट होता है वो लेआउट से ही स्टार्ट होता है। उसकी then उसके बाद फंक्शनलिटी, then designing, सब कुछ उस पर निर्भर करती है। Then उससे पहले आपका सबसे पहले लेआउट रेडी करना होता है आपको, ठीक है, कि उसका लुक्स कैसा होगा। एंड then इसके बाद में आपको दिख रहा होगा XML। XML मैंने लाइक आपको प्रीवियस वाले में बताया था, जब आपका HTML4 था, then 4 के बाद में जो आपका आया था अपग्रेड, अपग्रेड के अंदर आपका XHTML आया था। Then उसके बाद में उसी के अंदर ये सारी सारी चीजें चल रही थी। Then उसकी मैंने यहाँ पे फुल फॉर्म भी लिख रखी है जो आपको नोट डाउन और याद रखनी चाहिए, क्योंकि ये आपका इंटरव्यू में क्वेश्चन या आपको एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। एंड इसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ मैंने डॉक्यूमेंट्स इन जर्नल, ठीक है, कि जर्नल जो आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो यहाँ पे रेडी कर सकते हैं आप, वेब पेजेस कर सकते हैं, navigation, body content, side bar content, header, footer and other features. बहुत कुछ है आपके पास में यहाँ पे HTML5 के अंदर, जिसको हम यूज करने के बाद ना एंड बहुत अच्छे अच्छे वेब लेआउट बना सकते हैं गाइस, ठीक है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट इसके अंदर कि आपका न्यू एलिमेंट्स इन HTML5 में क्या आया है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो ये सेकंड पॉइंट दिख रहा है, तो सेकंड पॉइंट के जस्ट नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। एंड जस्ट इसके नीचे मैंने यहाँ पे लिख रखा है कि new HTML elements and description what they are should for, ठीक है। तो यहाँ पे छोटा सा आपको मैंने एक लाइन लिखी है, इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट इसके अंदर है क्या।
तो सबसे पहला पॉइंट इसके अंदर आता है जो कि मैंने प्रीवियस वाली क्लास में भी आपको बताया था, semantic एलिमेंट्स। अब ये semantic एलिमेंट्स और non semantic element क्या क्या होते हैं, ये दोनों में क्या डिफरेंस है और इसके अंदर क्या क्या चीजें हमें मिलती हैं और इनके डिफरेंसेस क्या हो सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपका HTML5 के अंदर। ध्यान रखिएगा कि जो आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है या तो आपके एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो इस थ्योरी को थोड़ा सा याद रखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपसे रिलेटेड करता है लाइक आपका इंटरव्यू के लिए एंड लाइक उसके बाद में आपका एग्जाम के लिए, ठीक है। इसके बाद देखते हैं इन दोनों के चेंजेस की, इसके अंदर क्या चेंज है, लाइक आपका semantic element होता क्या है। तो semantic element आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, तो इसके अंदर सबसे पहले मैंने जो इसकी मीनिंग लिख रखी है वो आपको यहाँ पे दिख भी रही होगी। This element simply mean elements with meaning, the reason being they are def-, they are defined in the code tells the browser and developer, developer what they are supposed to do. Okay, यहाँ पे सिंपल सी भाषा में मैंने यहाँ पे लिखा है इस चीज को कि लाइक कि जो ब्राउजर है ना उसको आपको हेल्प करता है ये semantic element बताने में कि लाइक कि डेवलपर्स को और ब्राउजर को कि किस चीज के लिए इस चीज को यूज करा जा रहा है, ठीक है। आप समझ रहे हैं सिंपल सी बात में। इसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, तो नेक्स्ट इसके अंदर यहाँ पे ये सारे के सारे आपके एलिमेंट्स हैं जो कि आपको मिलते हैं किसमें, semantic element के अंदर। सबसे पहले आपका यहाँ पे आर्टिकल दिख रहा होगा, ए साइड दिख रहा होगा आपको, details, fig caption, figure, footer, header, main, mark, nav, nav के बाद आपका सेक्शन, फिर समरी, फिर टाइम्स। ये तो बहुत कम मैंने आपको बताया और इसी के अंदर बहुत सारी नई नई चीजें आई हैं, आपकी फॉर्म्स भी हैं, फॉर्म के अंदर भी एट्रीब्यूट्स हैं, तो बहुत कुछ है, वो सारा भी कवर करेंगे। मैंने बस सारा यहाँ पे इसलिए नहीं लिखा क्योंकि मैं सारा दिखा नहीं सकता एक जगह पे, बट मैंने वो सारी चीजें रखी हैं जो मेनली आपको यूज आएंगी ही आएंगी। मैंने आपको यहाँ पे वही चीज रखी है जो मेनली यहाँ पे यूज है, ठीक है, जिस चीजों का, और वो भी सारे का यूज है, आगे चल के उन सबको भी देखेंगे, बट अभी जस्ट दिखाने के पर्पज से मैंने इन चीजों को रखा है यहाँ पे। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे ये तो हो गए आपके किसके, ये हो गए आपके semantic एलिमेंट्स। तो ये आप समझ गए कि आपको कौन कौन से एलिमेंट्स मिलते हैं इसके अंदर एंड इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा। तो यहाँ पे आप लेआउट देखिए, एक सपोज आपका एक लेआउट है, ओके, इस लेआउट में आपको यहाँ पे चारों तरफ से दिख रहा होगा, आपको सबसे ऊपर मिलता है क्या, हेडर। हेडर के जस्ट बाद में आपको क्या रख सकते हैं, नेव बार, इट मींस कि नेविगेशन, एंड उसके बाद में एक सेक्शन क्रिएट करना है, जैसे कि आपको पता है कि पहले डिव चलता था, इट मींस कि डिवीजन करने के लिए, तो यहाँ पे आपका पास सेक्शन है कि सेक्शन बना सकते हैं एंड देन उसके नीचे बस आपका आर्टिकल। अब इन दोनों को यहाँ पे स्पेस कैसे मिलता है, वो ए साइड के साथ मिल सकता है कि लाइक आप ए साइड इट मींस के साइड बार बना सकते हैं वहां पे ए साइड से, एंड लास्ट में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है कि फुटर। ये सारे के सारे आपके क्या है एलिमेंट्स, इनको यूज करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, पूरा का पूरा वेब लेआउट बना सकते हैं जो कि आपके ब्राउजर को एंड डेवलपर को हेल्प करेगा बताने में कि लाइक ये किस चीज के लिए यूज हो रहा है, ठीक है। तो ये आप समझ गए कि लाइक semantic element कौन कौन से हैं और उसके अंदर क्या क्या मिलते हैं। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट, इसके अंदर यहाँ पे आएंगे non semantic element क्या क्या होते हैं, ये भी यहाँ पे मैंने लिख रखे हैं। तो लाइक आपको ये पैराग्राफ दिख रहा होगा छोटा सा, unlike semantic element they don't have any meaning, okay, उनकी कोई मीनिंग नहीं होती, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने।
They don't tell anything about the content they contain, ठीक है, यहाँ पे आप समझ रहे हैं, they can be used with different attribute to mark up semantics common to a group. अब लाइक यहाँ पे मीनिंग आप समझ रहे हैं कि सबसे पहले तो उनकी कोई मीनिंग नहीं होती फर्स्ट, सेकंड थिंग कि वो डिफरेंट एट्रीब्यूट्स के साथ में मार्कअप करते हैं एंड मार्कअप करने के बाद में वो ग्रुप में वर्क कर रहे होते हैं। लाइक वो क्या होते हैं, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल के लिए दिखाऊं तो यहाँ पे डिव एंड स्पैन को मैंने रखा है। ओके, लाइक मैंने यहाँ पे डिव और स्पैन को मैंने बता रखा, लाइक मैंने यहाँ पे डिव एंड स्पैन को रख रखा है जो वो होते हैं आपके non semantic element. ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जो कि आपके नॉन सेमेंटिक होते हैं, बट जो आपको सेमेंटिक होते हैं, जो HTML5 में आए हैं, जिनको यूज करना चाहिए, जिसकी वजह से ब्राउजर एंड डेवलपर को दोनों को हेल्प होती है, वो आपको वहां पे यूज करने को दिखेंगे जब हम आगे चल के जैसे जैसे इसकी प्रैक्टिस करेंगे और जैसे जैसे हम इसके लिए प्रोजेक्ट्स बनाएंगे आगे, ठीक है। तो ये आप समझ गए कि आपके semantic element और non semantic element कौन कौन से होते हैं, क्या क्या डिफरेंस है, कैसे कैसे डिफरेंस है। इन्हें याद रखिएगा, इस थ्योरी को थोड़ा सा याद रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि आपके एग्जाम में या आपके इंटरव्यू में पूछा जा सकता है। ओके, तो ये चीज आप समझ गए। अब इसी चीज को मैं थोड़ा सा अगर चल के प्रैक्टिकल पे दिखाऊं कि किस तरीके से इस चीज को यूज करना है आपको, जैसे कि मैंने आपको जो वेब लेआउट अभी HTML5 का दिखाया था उस चीज को हम करते हैं, थोड़ा सा प्रैक्टिस करके देखते हैं कि कैसे तरीके से उस चीज को लिख सकते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे अपने एडिटर पे। सो गाइस, एडिटर पे आने के बाद सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे एक फाइल बना रखी है मैंने, जिसका नाम है आपका पार्ट 9, जो कि आपको जैसे मैंने बताया व्हाट्स न्यू इन HTML5.html जैसे कि आपको दिख रहा है। और ये फोल्डर वही है जैसे कि आपको मैंने प्रीवियस कुछ वीडियोस में जो मैंने कैरी कर रखा है उसी फोल्डर को हम यहाँ पे रख रहे हैं एंड उसी फोल्डर के अंदर फाइल्स होंगी हमारी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, जैसे डॉक टाइप HTML, जैसे कि मैंने प्रीवियस वाली क्लास में आपको बताया भी था। एंड then इसके बाद में आपका यहाँ पे HTML आएगा, ठीक है। इस HTML के बाद में यहाँ पे आपका हेड आएगा, हेड के बाद आपका यहाँ पे टाइटल आएगा, ठीक है। अब इस टाइटल में क्या है आपका, यहाँ पे हम लिखेंगे वर्ड्स, जो आपका यहाँ पे टाइटल लिखना चाहते हैं आप वो लिख सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे लिख रहा हूं आपका HTML5, ठीक है। ये मेरा यहाँ पे क्या हो गया, ये टाइटल हो गया। इसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे आपका बॉडी आएगा, ओके, ये है आपका बॉडी, ठीक है, ये बॉडी हो गई आपकी। अगर यही चीज मैं आपका आउटपुट पे दिखाऊं ना, तो ये चीज मैंने फाइल ब्राउजर पे ओपन कर रखी है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको अगर मैं करूं रिफ्रेश, तो रिफ्रेश करने के बाद देखिए इस कॉर्नर पे देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, व्हाट्स न्यू इन HTML5, ठीक है। ये फाइल आपको यहाँ पे विजिबल हो रही है। अब इस फाइल पे यहाँ पे कुछ भी अभी हमने क्रिएट नहीं कर रखा। अब सपोज मेरे को करना कैसे होगा, ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आपका हेडर टैग ले लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए हेडर टैग लिया मैंने। अब इस हेडर टैग के अंदर भी ना मैं क्या लिख देता हूँ, आपका हेडर लिख देता हूँ, ओके, ये हेडर लिख दिया मैंने। इस हेडर के बाद में क्या करना है, मैं नैव बनाना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं नैव टैग ले ले रहा हूँ। ये देखिए मैं थोड़ा सा अगर स्पेस करके आपको दिखाऊं ना कि अच्छे से आप समझ में आए आपको, तो देखिए मैं थोड़ा सा इसको स्पेस कर लेता हूँ। ये देखिए यहां से भी स्पेस एंड then इसके नीचे स्पेस, ये दिख रहा है आपको। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूं आपका नेविगेशन के लिए, ये चीज होती है आपकी नेविगेशन के लिए। इन दोनों चीज को अगर मैं करूं सेव एंड चलूं यहाँ पे एंड करूं यहाँ पे रिफ्रेश, तो रिफ्रेश करने के बाद देखिए इस लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है कि लाइक आपका हेडर एंड नेविगेशन लिखा हुआ आ रहा है। एंड इसी चीज को यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं आपको इसके बाद में, सपोज आपको एक सेक्शन लेना है, आपने एक सेक्शन ले लिया, ठीक है। इस सेक्शन के अंदर मैं सेक्शन ही लिख देता हूं अभी, ठीक है।
एंड जस्ट इसके नीचे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आर्टिकल ले सकते हैं, जैसे मैंने वहां पे आपको दिखाया ये एलिमेंट, ये आपका क्या हो गया, ये आपका आर्टिकल है, ओके, ये आर्टिकल हो गया। एंड इसी में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ए साइड भी यूज कर सकते हैं। ये सब मैं आपको क्या कर रहा हूं, बस आपके एलिमेंट्स जो आपको मैंने वहां पे दिखाया ना सेमेंटिक एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, वो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूं कि ये टैग कैसे दिखेंगे और कैसे आप यूज कर सकते हैं। एंड लास्ट में आपके पास में जो मैंने बताया था वहां पे फुटर, ओके, और बहुत सारी चीजें हैं, बट लाइक जो वेब लेआउट के लिए रेडी है ना चीजें जो सबसे ज्यादा यूज होंगी आपकी, वो आपको ये जो है जो मैं आपको बता रहा हूं ये सबसे ज्यादा यूज होने वाले, लाइक आपका हेडर हो गया, नैव हो गया, आपका सेक्शन हो गया, आपका आर्टिकल हो गया, ए साइड हो गया, आपका फुटर हो गया, ठीक है। इतनी चीज को मैं करूं सेव, एंड सेव करने के बाद यहां करूं रिफ्रेश, तो रिफ्रेश करने के बाद देखिए यहां पे आपको सीक्वेंस दिख रहा होगा, लाइक ओके। अगर मैं यहां पे इस चीज को करूं इंस्पेक्ट, इंस्पेक्ट करके अगर आपको मैं दिखाऊं तो देखिए एक बॉडी है, बॉडी के बाद आपका हेड, ठीक है, इट मींस की हेडर, एंड यहाँ पे नेविगेशन, नेव, एंड यहाँ पे section, article, aside and footer. अब इन सारी चीजों को तो अभी ये कुछ इस सिंपल दिख रहा है बहुत, ठीक है। अब ये सिंपल वेब लेआउट बनाने के लिए आपको पता है सीएसएस लिखनी पड़ती है, बट अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, अभी हम एचटीएमएल पढ़ रहे हैं। तो एचटीएमएल के अंदर ये पढ़ रहे हैं हम कि लाइक के सेमेंटिक और non semantic element कौन कौन से होते हैं। तो मैंने आपको बताया कि लाइक जो सेमेंटिक होते हैं वो ये होते हैं जो मैं आपको यहाँ पे वेब लेआउट में दिखा रहा हूँ, और इसके साथ भी वो जो लिस्ट मैंने आपको दिखाई थी वो होती है। एंड non semantic element वो होते हैं लाइक कि डिव एंड स्पैन, जैसे मैंने आपको दिखाया अभी वहां पे थ्योरी में। तो आपको वही डिफरेंस समझ में आया कि लाइक कि semantic and non semantic element कौन कौन से होते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ रही है। अगर आपको कोई डाउट है ना तो कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं आप, ठीक है गाइस। एंड इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं वो भी देख लेते हैं एक बार। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखने वाले हैं आपका हेडलाइन, ठीक है, कि हेडलाइन क्या होती है एचटीएमएल के अंदर एंड इनको कैसे यूज कर सकते हैं अपने एचटीएमएल कोड में, ठीक है। सब कुछ कवर करेंगे इन डिटेल में गाइस। एंड गाइस जिस किसी ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया, प्लीज चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को हिट करें, जिससे कि वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। एंड CODE4EDUCATION को Instagram, Facebook, Facebook and Twitter and Telegram पे फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। टिल देन, जय हिंद गाइस।